शेखावत कॉलोनी निवासी विवाहिता को दहेज के लिए मारपीट कर पीहर में बच्चों सहित छोड़ा, महिला थाने में मुकदमा दर्ज। Churu शहर की शेखावत कॉलोनी निवासी विवाहिता को दहेज के लिए मारपीट कर पीहर में बच्चों सहित छोड़ देने का मामला सामने आया है। विवाहिता की रिपोर्ट पर महिला थाने में गुरुवार को पाली जिले के सुमेरपुर निवासी पति और सास के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। महिला थाना सीआई सुखराम चोटिया ने बताया कि Churu के शेखावत कॉलोनी निवासी लक्ष्मी शर्मा ने मुकदमा दर्ज करवाया कि उसकी शादी साल 2007 में पाली जिले के सुमेरपुर निवासी मनोज कुमार के साथ हुई थी। शादी में उसके पिता ने अपनी हैसियत से बढ़कर दान दहेज, स्त्री धन, सामान आदि दिया था, लेकिन उक्त सामान से उसका पति मनोज और सास खुश नहीं हुए। दहेज में पचास हजार रुपये की मांग को लेकर उसे प्रताड़ित किया जाने लगा। उसका पति मनोज कुमार आदतन शराबी है, जिसने रुपयों की मांग को लेकर उसके साथ मारपीट करना शुरू कर दिया। उसने सारी बात अपने पीहर वालों को बताई तो परिवार वालों ने पति और सास को समझाया, जिस पर वो मान गए और कुछ दिन तक तक तो ठीक ठाक चलता रहा। उसके कुछ दिन बाद से ही पति और सास ने दोबारा अपनी पूर्व की मांग को दोहराते हुए ताना देना और तंग परेशान करना शुरू कर दिया। 5 अगस्त 2022 को उसके पति ने उसको और उसके बच्चों को पीहर में छोड़ दिया और उसका समस्त स्त्री धन अपने कब्जे में कर लिया।